हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग को अपने ओल्ड आर्ट वर्क सिखाऊंगी। सर स्टार्ट। सबसे पहले मेरे पास यहाँ पे मेरी फ़र्स्ट एवर painting है जो कि मुझे थोड़ी सी अच्छी लगती है क्योंकि ये अ लिटिल एस्थेटिक है। और उसके बाद जो है मेरी यहाँ पे ये वाली painting आती है जो कि बहुत सिंपल है और लेकिन बहुत अच्छी लगती है। ये मुझे इतनी अच्छी नहीं लगती क्योंकि सनसेट सा था। ओके, तो ये है जी वाटर कलर painting जो कि मुझे नहीं अच्छी लगती एंड this is, इसमें ना थोड़ी सी डिटेल्स होनी चाहिए थी, ये भी नहीं अच्छी लगती मुझे। उसके बाद आते हैं जी नेक्स्ट अपने स्केच बुक की तरफ जो कि I love it as it is so close to my heart क्योंकि ये लाइक बहुत अच्छी है स्केच बुक एंड इसमें लाइक अच्छी अच्छी मैंने चीज़ें बनाई हुई हैं बेसिकली। तो ये वाली है जी water colour painting and I love it so much. अगर आपको इसकी वीडियो नहीं है अभी आप, आपने लाइक देखी ना, so please check it out, मेरी वीडियो गिवन है चैनल पर। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं थोड़ा सा ग्रीन ग्रीन है, like although I don't love green colours but this one is so good, painting बहुत अच्छी है। उसके बाद आते हैं जी ये क्यूट पोलरॉइड की तरफ। Basically this is a Polaroid, इसको आप अपने लाइक रूम डेकोरेशन में यूज़ कर सकते हैं। This is so good. अच्छा, ये वाला मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये लाइक मैंने टिश्यू से बनाया था, एक नॉर्मल वेस्ट मटेरियल से बनाया था एंड ये बहुत अच्छा निकल के आया। उसके बाद जी वाली स्केच बुक होती है ख़त्म। अब हम आते हैं जी कैनवसेस की तरफ। कैनवसेस पे आने के आप लोग देख सकते हैं ये वाला मैंने एक एब्स्ट्रैक्ट कैनवस बनाया था जो कि बहुत अच्छा बना था। उसके बाद ये वाली जो एस्थेटिक painting है ना, आप लोग देख सकते हो बहुत ही अच्छी है। इन दोनों कैनवसेस की जो मैंने वीडियो है ना वो यूट्यूब चैनल पर गिवन है, आप लोग जाके देख सकते हैं। उसके बाद आती है जी ये एक मेरी मैंने बनाई थी स्पैचुला, वुडन स्पैचुला से मैंने एक इसको एक आर्ट वर्क में टर्न आउट कर दिया था and this is so good. उसके बाद आ जाते हैं squishies की तरफ। अगर आप लोगों ने मेरी स्क्वीशी वाली वीडियो नहीं देखी ना तो आप लोगों ने लाइक कुछ भी नहीं देखा, आप लोग वो जाके देखें, बहुत अच्छी सी एक सेटिस्फाइंग वीडियो है वो। और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं okay so this is the wooden log जो बहुत ही अच्छा है और इसकी मेरे यूट्यूब चैनल पे वीडियो गिवन है, आप लोग विंटर्स में अपने रूम डेकोरेशन पे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आते आ जाती हैं जी मेरी कुछ ऐसी पेंटिंग्स जो कि मैंने अपने वॉल पे डेकोरेट करी हुई हैं। इनमें से कुछ की वीडियोस चैनल पे गिवन है, लाइक इसकी भी चैनल पे गिवन है वीडियो और कुछ की होंगी और भी गिवन, तो आप वो भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। ये मैंने डायरी बनाई थी जो कि बहुत अच्छी थी, ये भी मैंने यूट्यूब चैनल पे दी हुई है। यहाँ पे मैंने टेडी बेयर बनाया था। उसके बाद मैंने ये एक फ्लावर वाली painting बनाई थी, थ्री कलर चैलेंज बहुत अच्छा था, आप लोग जाके देखें। उसके बाद मैंने ये पेंसिल है, ये मैंने आपको नहीं दिखाई हुई, चैनल पर नहीं given. Okay so this is the thread painting. अगर आपको थ्रेड painting की एक फुल वीडियो चाहिए ना, आप लोग मुझे ज़रूर बताएं, मैं आपको ज़रूर दूँगी। तो ये हैं D I Y front page decorating ideas, आप लोग वीडियो पे देख सकते हैं, बहुत अच्छे थे। This was it for today's video. Video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।